उतरपरदेश के पूर्व मुख्यमंतरी कल्यांड सिंघ ने अयोद्या मामले में सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर खुशनी जहिंगे कल्यांड सिंघ ने एक प्रेस कॉन्फरेंस कर खुद को पहले दिन से राम भक्त बताया तो कल्यान सिंग ने कहा कि 9 नवंबर 2019 का दिर एतिहासिक था इस दिन 500 साल पुरान विवाद खत्म हो गया फैसला पूरी तरह से नियाईस संगत है किसी ने भी इसके विरोध में आवाज नहीं उठाई संकल्पना लोगों ने बनाई थी वो पूरी होने जा रही है भवे राम मंद्र के निर्मान के कल्पना थी संकल्प था वो आप पूरा होने जा रहा है सुप्रीव कोड ने किसी व्यक्तिव शेश को अधिकार ने देकर तीन महीने में एक ट्रस्ट बनाये केंद्र के सरकार ये कहा है विकास के दिश्टी से इतना विकास हो जाना चाहिए कि लोगों को लगे कि ये राम की नगरी है